भी बाजपा का जो वर्कर है ना उसने माल लिया हम जीते हुए हैं परदान मंत्री मुद्धी जी बन रहे हैं तो उसलिए थोड़ा सा ओवर कॉंफिडेंस से भी यह काम हो जाता है कई बार तो यह होना नी चाहिए हमें मेनत करनी चाहिए लास्ट मेनट पर हमारी सीटे पहले हिंदोस्तान में वह 55 साल के जुआ नेता हैं वह उनका नाम नहीं ले रहे हैं अर्षप्रकाश के दर्शकों को नमस्कार आज हम भाजपा के सेक्टर 33 कारेले में पहुंचे हैं चुनाव का अंतिम दिन है और प्रचार शाम को बंद हो जाएगा कल वोटिंग होनी है और उस कि सिलसले में हम आज जीतिंदर मलोतरा जी जो भाजपा के चंडीगड के अधिक्षा उनसे बातचीत करने आए हैं तो मैं जानना चाहता हूं कि चुनाव परचार आज समाप्त हो जाएगा आप जंता को क्या संदेश देना चाहेंगे मैक्सिमम लोग वोट करें यह उनका अधिकार है अगर मैक्सिमम लोग वोट करेंगे तो वो एक उनके मन में जो परदान मंतरी चुनने की प्रिसक्या है वो पूरा कर पाएंगे वो हिंदोस्तान कैसा बनाना चाहते हैं उनकी क्या च्वाइस है कौन से परदान मंतरी ने क् यह यह जरीया ना बताने का तो मैं कहता हूं मैक्सिम लोग वोट करें और वोट की परसिंटेज कम से कम 80% होनी चाहिए चंडिगण में पड़े लिखों का शायर है गर्मी की वज़े से लगातार आप देख रहे हैं कि छेचरण के चुनाव चुके हैं उसके बावजू जो है वोटिंग मदान के अंदर तक ले जाने के लिए किस तरह के प्रबंद आपने किया हैं कि हमने भी प्रबंद किया है, इलेक्शन प्रबंद करने में लग भी गया तो इतनी बड़ी प्रोपन नहीं होती आपका जो मद्दाता है उस मद्दाता को ले जाना क्योंकि जहां जहां भी वोटिंग का पेटरन अगर आप देख रहे हो तो गर्मी की वज़े से नहीं जा रहा है और वो कहीं न कहीं ऐसा माना जा रहा है कि कहीं उसमें ऐसा नहों कि वोटिंग की प्रती उदासीन है पुद्दी जी बन रहे हैं तो उसलिए थोड़ा सा ओवर कॉंफिडेंस से भी यह काम हो जाता है कई बार तो यह होना नहीं चाहिए हमें मेनत करनी चाहिए लास्ट मिनट तक असी प्रतिशत वोटिंग का अगर आप मान के चलते हैं कि चैन्डीगर में वोटिंग होती है तो आप क्या मानते हैं कि आपने श्याद 60% का टार्गेट सेट किया हो तार्गेट शाट पर्चंट वोट शेर हमारा टार्गेट नहीं है वी हैब टू अचीव दिस चुनाव योग ने वहां पर किस तरह से आपने बूट सर की जो माइक्रो मेनेजमेंट जो है पार्टी की तरफ से हर पार्टी करती है आपकी तरफ से किस तरह की मेनेजमेंट पंद्रह हजार पन्ना प्रमुक काम कर रहे हैं नीचे हर पन्ना और बूट लेवल पर तो कोई दिक्कत नहीं है हमें बोड़ शेर बढ़ाने में भी और काम करने में जितना बड़ा हमारा संगठन है और यह हमारा संगठन 24 गंटे 365 दिन इलेक्शन मोड में रहता है हमें कोई ऐसा लगता नहीं यह आज इलेक्शन है हमेशा हमें एक स्पाही है बारत के तो हमेशा त्यार रहते हैं हम आज एक फैसला हाई कोड की तरफ से आया है हाउसिंग गोड के जो एंपलोईज हैं उनके पक्ष में फैसला आया है यह मुद्दा बना हुआ था यहां पर चुनावों के दोरान भी और फैसला यह आया है कि जो जमीन की कीमत है वही रहेगी लेकिन जो कॉस्ट बनाने की है वो उसमें वेरियेशन हो सकती है क्या कहेंगे इसके बारे पर नहीं बहुत खुशी की बात है जो हाई कोड ने फैसला किया है वी जमीन की चलो जो कंस्ट्रक्शन की कोश्ट है टाइम टू टाइम बढ़ जाती है तो अगर जैसे अभी में जो मुद्दा था वो जमीन की कोश्ट को लेके था तो जी हाई को के से ऐजे परधान चंडीगड के संभाली है और काफी अच्छा जो है चुना परचार आपका चला है तो अब आपको क्या लगता है कि कितने मार्जन से आपकी जीत होने जा रही है तो मार्जन तो हट देखो मार्जन तो हमेशा बढ़ता रहता है हमारी सीटे बहले दोसो बुइंजा थी दोसो पिजात्र होगी फिर तीन सो चार होगी तो मार्जन तो कंट्रीनूर बढ़ रहा हमारा कि आश्वासन या की राष्टी अस्तर पर जो है यह मोदी जी की गरंटी तरह से कौन सी ज़्यादा का मीधेशन का चुनाव है इसमें नेसिनल मुद्दे होते हैं इसमें होते इसमें का मुद्दा होता है इंफ्राच्ट्रे कंट्री होता है मेडिकल फस्यल्टी होता है पावरं का मुद्दा होता है हमने इग्सपोर्ड किया है इस बार हमने डिफेंस में हम सेकंड इंदी मोंबाइल मेनुफway क्चिरिंग हैan सेटलेट हमने साथ पॉल पे बेज़ दिया कंट्रीज अब हमारे को ओर्डर वेरिया सेटलाइज के उपर तो यह है यह मुद्धे हैं और लोकल लेवल पे भी हमने काम कम नहीं की हैं अगर लोकल लेवल पे बिगिनी हैं आप देखिए अंडर पास साथ 551 सर्जी नहीं बना पए 300 किलो मिटर का सैकल ट्रैक नहीं बना पए तिसप्वंसर को मीनी ऑस्पिटल में होस्पिटल कर दिया यह यह सब प्रोग्रेस है सर एक से भी ज्यादा परचार चला उस परचार के दोरान आपका जो विपक्षी में प्रतिद्वंदी हैं कॉंग्रेस के मनीश तिवारी उनको किस तरीके से आंख तेवाओ पहले बात तो मनीश तिवारी जी जो उनके लीडर है ना जी जो 55 साल के जुआ लीडर हैं साट साल वैसे पच्पंश साल के जुआ नेता है वो उनका नाम नहीं ले रहे है तो नाम नहीं ले रहे हैं तो यह हमारे साथ थे बाजबा के चंडीगर्ण अध्यक्ष जतिंदर पाल मलोतरा उनका कहना है कि हमने बड़े तरीके से जो है चुनाव को मैनेज कर रहा है और अब अंतिम दिन जो है चुनाव परचार का है कल वोटिंग होनी है तो लोगों से यही अगर है उन्होंने किया है कि बड़ी से बड़ी संख्या में वो पहुंचे वहाँ पे और उनकी तरफ से ज झाल